दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ union bank of India का सेविंग अकाउंट आप कैसे खोलेंगे, वो भी घर बैठे। इस अकाउंट में आप अपना ATM card, passbook, cheque book, internet banking, mobile banking, SMS सभी फैसिलिटी जो आपको बैंक प्रोवाइड करता है वो आपको घर बैठे मिलेगी। इस अकाउंट में कैसे अप्लाई करना है ये आज पूरा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। इसमें जो जो document की ज़रूरत है स्कैन की, वो भी मैं आपको शुरू में ही बता दूंगा। ये सब आपको तैयार रखना है। जैसे कि आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी जिसका साइज़ डेढ़ सौ के बी के आसपास हो। आपको फ़ोटो की ज़रूरत पड़ेगी जिसका साइज़ बीस से पचास के बी के आसपास हो। और आपको साइन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका डेढ़ सौ के बी से ज़्यादा आपका साइज़ नहीं होना चाहिए। इन तीनों चीज़ को आप स्कैन करके रख लेंगे क्योंकि ये अपलोड होगा। आपको पैन कार्ड ले लेना है और उसको भी साथ में रखना है, उसका भी इसमें ज़रूरत होगा। एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो कि आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड होना चाहिए। ये सब चीज़ें आप रख लीजिए। तो चलिए डिस्प्ले की तरफ आपको पूरा प्रोसेस में वन बाय वन करके दिखा देता हूँ। आपको अपने गूगल ब्राउज़र में union bank of India dot C O dot I N type कर देना है, एंटर कर देना है। आप यहाँ पर विज़िट कर जाएंगे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा मैं। आप यहाँ पे विज़िट करेंगे तो आपको न्यू सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही न्यू सेविंग अकाउंट पर क्लिक करेंगे आपके सामने सारी फॉर्मेलिटी आ जाएगी जो जो आपको रखनी है, वो मैं आपको एक बार डिस्प्ले पे भी शो कर दूंगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर शो करना है और उसके बाद आप यहाँ पर सबमिट कर देंगे। तो जैसे ही आप आधार ओटीपी डाल देंगे तो आपको यहाँ पे अपना फादर नेम, मदर नेम डाल देना है पूरा, और मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, अपना डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, सब चीज़ पूरा एड्रेस भर देना है। उसके बाद आप यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे फटाफट से तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। परमानेंट एड्रेस डालने के लिए बोला जाएगा। कुछ ये एड्रेस आपके आधार कार्ड से ले लेगा और कुछ आपको यहाँ पे टाइप करना होगा, तो आप अपने और से भी टाइप कर सकते हो और चाहे तो उसको भी यहाँ पर सेव एज ए परमानेंट पर क्लिक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपको एड्रेस वहाँ पे कॉपी हो जाएगा। नीचे आ जाना है, आपको अपना ऑक्यूपेशन बताना है, रिलीजन बताना है। मैं ऑक्यूपेशन छांट लेता हूँ सबसे पहले फटाफट से, और मेरा कहाँ गया, उधर उधर मिल गया। तो रिलीजन छांट लेना है, आपकी कास्ट क्या है, किस कैटेगरी में आप बिलोंग करते हैं, आपकी एनुअल इनकम क्या है, आपकी सोर्स ऑफ इनकम कैसे आती है, और आपका नेट वर्थ कितना है, दस लाख से उससे भी ज़्यादा। प्लेस ऑफ बर्थ, आपका जन्म कहाँ पर हुआ था, मैं वहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसके बाद कंट्री, तो आप इंडिया सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप नेचर एक्टिविटी वो क्लिक कर लेंगे। आप सिंगल है या मैरिड है वो टाइप कर लेंगे। तो मैं सिंगल हूँ, मैं सारी चीज़ें <clears throat> डाल करके आप देख सकते हो मैंने पूरा डिटेल फिल कर दिया है, तो मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर दूंगा। ये कंटिन्यू का ऑप्शन है। उसके बाद आपको नॉमिनी ऐड करने के लिए बोला जाएगा, आपको नॉमिनी का नाम डालना है, आपका उससे क्या रिलेशन है और ये सब डाल देना है। आपको आपका एड्रेस अगर सबका सेम ही है तो आप सेम एज कम्युनिकेशन पर क्लिक करेंगे, आपका एड्रेस नीचे कॉपी कर दिया जाएगा। आप Paytm, mobile banking, SMS banking पर क्लिक कर देंगे क्योंकि ये तीनों चीज़ आपको फिर एक्टिवेट मिलेगी। चेकबुक चाहिए तो उसे भी क्लिक कर देंगे, ओके कर देंगे। उसके बाद आपको कुछ document अपलोड करने होंगे, customer photo, signature, ID proof, address proof, ये सब आप अपलोड करके सेव पर क्लिक कर देंगे। ठीक है, सभी चीज़ को अच्छे से साइज करके सेव कर देंगे। तो और उसके बाद आपको कुछ सेकंड वेट करना हो सकता है क्योंकि सर्वर थोड़ा इशू है। हाँ, तो ऐसे आपका हो जाएगा सक्सेसफुली। उसके बाद आपको ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके कर देंगे आपकी स्लिप जनरेट हो जाएगी, डाउनलोड फॉर्म। ठीक है जी, ये आप देख सकते हो डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म, आपका रेफरेंस नंबर भी आ गया है। आप इस डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे और इसको आप स्लिप कर लें, वो सेव कर लेंगे। जैसे ही आप इसको सेव करेंगे उसके बाद आपके सामने इस तरह का स्लिप आ जाएगा। ये चारों पेज आपको प्रिंट कर लेने, आधार कार्ड, पैन कार्ड और एक फ़ोटो इसमें लगा करके आपको अपने पास की ब्रांच में पहुंच जाना है और आपका अकाउंट सेफली खुल जाएगा। आपका अकाउंट का पासबुक आपको सेम डे या फिर नेक्स्ट डे मिल सकता है। ये सभी बैंक की ब्रांच की अलग-अलग प्राइवेसी होती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.